नमस्कार, जय जोहार। क्या आप भी गवर्नमेंट एग्जाम्स की तैयारी करना चाहते हैं? क्या आप भी मेमोरी टेक्निक्स और ट्रिक्स के जरिए बहुत ही कम समय में स्मार्ट स्टडी करना चाहते हैं? क्या आप चाहते हैं कि CGVYAPAM TOPPER आपको पढ़ाए? तो डाउनलोड करिए Yogendra Sahu Classes ऐप। यहाँ 10 से अधिक गवर्नमेंट एग्जाम्स क्रैक करने वाले और CGVYAPAM टॉप करने वाले योगेंद्र सर CGPSC और CGVYAPAM के अंतर्गत होने वाले सभी एग्जाम्स की तैयारी कराएंगे। तो डाउनलोड करिए Yogendra Sahu Classes app to be the best, learn from the best.
मेरे छत्तीसगढ़ के सभी युवा भाई बहनों को प्यार भरा नमस्कार। थंबनेल में आपने देखा, क्या ये सच है? हाँ बिल्कुल सच है। Hostel Warden में hostel warden में hostel warden में 300 पोस्ट के लिए 300 पोस्ट के लिए अब तक कम से कम 6 लाख लोगों ने आवेदन कर लिया है। एक दो दिन और शेष है, आज एक का एक दिन और शेष है, हो सकता है ये 6 का 7 हो जाए, साढ़े छः लाख हो जाए या छः लाख बीस हज़ार हो, बट फिर हम फिलहाल हम 6 लाख मानकर चलते हैं। और इसका प्रभाव क्या पड़ेगा और इतने लोग फॉर्म भरे हैं, हम कैसे तैयारी करेंगे, क्या कट ऑफ जा सकता है, किस लेवल का तैयारी करना है, किस लेवल का पेपर आ सकता है, ये सारे मुद्दों पर हम चर्चा करेंगे। और अगर आपको लगता है कि hostel warden पर मैं और ज़्यादा से ज़्यादा बात करूं, ज़्यादा से ज़्यादा चर्चा करूं, तो वीडियो पसंद आए तो शेयर ज़रूर करना। ये सारे वीडियो को आप शेयर ज़रूर करेंगे। और मेरे बहुत सारे छोटे भाई बहन, कोई बड़े भी होंगे कोई छोटे भी होंगे, सब अपने स्टेटस में रखते हैं। सारे लिंकों को मुझे देखकर बहुत अच्छा लगता है। कॉन्टैक्ट नंबर से जुड़े हुए हैं, मैं देखता हूँ, पर्सनली रिप्लाई नहीं कर पाता, बट मुझे बहुत अच्छा लगता है कि मेरा चैनल वो अपना चैनल देखते हैं, मेरे परिवार को अपना परिवार मानते हैं, काफ़ी अच्छा लगता है। ठीक है, तो 300 पोस्ट के लिए 6 लाख आवेदन। अब देखो सिलेक्शन लेना है तीन सौ, 300 लोगों को और भर दिए हैं 6 लाख लोग। अब इस पर लाइन से बात करते हैं। पहला बात तो ये, क्या सभी के सभी आपको सीरियस कैंडिडेट देखने को मिलेंगे? क्या कि सारे के सारे लोग सीरियस कैंडिडेट्स हैं? मैं आप ही से सवाल पूछता हूं, क्या आपको लगता है कि 6 लाख के 6 लाख सीरियस कैंडिडेट हैं? नहीं, सारे के सारे 6 लाख लोग सीरियस नहीं रहते। इवन मैं आपको फ्रैंकली बता रहा हूं, हमारे पास कॉल आता है, सर ये फॉर्म आया है, आ, मैं फिर सिलेक्शन के लिए कब आऊँ, मेरा ज्वाइनिंग कब हो? अरे भैया, इसके लिए एक प्रक्रिया होती है। आप फॉर्म भरेंगे, एग्जाम होगा, सिलेक्शन होगा, तब जाके आपका ज्वाइनिंग लेटर आएगा। कब से ज्वाइन कर सकता हूँ सर?
ऐसा लगता है कि जैसे मैं वीडियो बना दिया तो कई लोग, तो बहुत सारे लोग बिल्कुल भी जागरूक नहीं है उसके लिए। लेकिन इसका यह मतलब नहीं कि कोई भी सीरियस कैंडिडेट नहीं है, सारे के सारे सीरियस कैंडिडेट नहीं है, लेकिन कुछ लोग सीरियस कैंडिडेट हैं। और देखो, चूंकि इसके लिए बारहवीं पास रखा गया है, ट्वेल्थ पास रखा गया है, इसलिए फॉर्म की संख्या छः लाख पहुंच गई। चूंकि फॉर्म का फीस जो है फ्री रखा गया है, इसलिए छः लाख संख्या पहुंच गई, नहीं तो दो सौ, तीन सौ, चार सौ रहता है ना, तो बहुत लोग जिनकी तैयारी बिल्कुल भी नहीं, नहीं भरते हैं। लेकिन अब भरना चालू कर दिया क्योंकि ये तो फ्री है, बिल्कुल वन क्लिक पे हो जाता है। व्यापम ने तो इसको और आसान कर दिया है, पहले से आप सारे डेटा भरे रहेंगे, एक क्लिक में बस सबमिट करना है और पूरा का पूरा डेटा कॉपी पेस्ट हो जाता है, आपका फॉर्म भरा जाता है। तो ज़्यादा से ज़्यादा लोग ये देखने को मिल जा रहा है, लेकिन घबराने की ज़रूरत नहीं है और बहुत हल्के में भी लेने की ज़रूरत नहीं है। अब देखो छः सौ, तीन सौ पोस्ट, छः लाख, मतलब अगर सक्सेस रेशियो देखा जाए, सक्सेस रेशियो देखा जाए कितना परसेंट, छः लाख का आप एक परसेंट निकालेंगे ना तो होता है कितना, छः हजार। एक परसेंट भी सक्सेस रेशियो नहीं है। अगर पॉइंट वन परसेंट निकालूं मैं तो ये होता है छह सौ, इतना भी पोस्ट नहीं है। तो कितना पोस्ट है, पोस्ट है जीरो जीरो फाइव परसेंट, ये रेशियो है। मतलब इतना आधा परसेंट बोल सकते हो, आधा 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 भी नहीं बोलोगे, जीरो पॉइंट जीरो फाइव परसेंट ये <clears throat> स्थिति है देखने को मिलेगी, ये स्थिति आपको देखने को मिल रही है, इतना कम सक्सेस रेशियो है। तो आप इस पेपर को हल्के में लेने की गलती तो नहीं कर सकते। हालांकि मैं बताता हूं, इसमें आप थोड़ा बहुत भी पढ़ के जाके दस बीस Marks भी लेके आओगे ना तो आपका रैंक हजारों में आ जाएगा, लाखों में नहीं आएगा, हजारों में आ जाएगा। हमारा कंपटीशन किन लोगों के साथ होता है समझ लेना, हमारा कंपटीशन टॉप के टेन थाउजेंड से होता है। शुरू के दस हज़ार लोगों के साथ हमारा कंपटीशन रहता है, बाकी लोगों को छोड़ो, नाइन्टी परसेंट, नाइन्टी फाइव परसेंट आबादी से हमको कोई लेना देना नहीं होता। अगर आप सीरियस कैंडिडेट हैं, अगर आप पढ़ाई कर रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं, डेली पढ़ रहे हैं, तो आपका कंपटीशन ये दस हज़ार लोगों के साथ है। इस बात को आपको मान के चलना है, ठीक है। अब टारगेट हमारा क्या रहना चाहिए और कट ऑफ कितना हो सकता है, इस पर भी हम बात करेंगे। कट ऑफ कितना हो सकता है इस पर भी चर्चा करेंगे, किस पेपर का लेवल किस हद तक जा सकता है उस पर भी हम चर्चा करेंगे, ठीक। इससे पहले मैं आपको जानकारी देना चाहता हूं, हमारे संस्थान द्वारा ये साइड में आपको एडवर्टाइजमेंट दिख रहा होगा, Hostel Warden का कोर्स कराया जा रहा है, Hostel Warden का कोर्स कराया जा रहा है जिसकी फीस चार हज़ार है, बट शुरुआत में हम मात्र इसकी फीस चौदह सौ निन्यानवे रुपये रख रहे हैं, चौदह सौ निन्यानवे रुपये शुरुआत में कुछ कुछ स्टूडेंट्स के लिए ये फीस रखा गया, ऑफर रखा गया है, तो आप इसका लाभ लें।
क्योंकि कंपटीशन बहुत है, तगड़ा है, क्या पढ़ना चाहिए, क्या नहीं पढ़ना चाहिए, कितना पढ़ना चाहिए और चीज़ों को याद कैसे रखें लंबे समय तक, ये बहुत ज़रूरी है। तो उसका लाभ आपको ये कोर्स से मिलेगा, hostel warden के कोर्स से, जिसकी फीस बहुत कम है। मतलब एक एक सब्जेक्ट आपको चालीस पचास रुपये साठ रुपये पड़ेगा अगर आप सब्जेक्ट वाइज गिनेंगे तो, ठीक है। तो ये काफ़ी कम फीस पर अवेलेबल है। साथ ही साथ जिनकी थोड़ी बहुत तैयारी हो गई और नहीं भी हुई है तो उनके लिए टेस्ट सीरीज भी है मात्र निन्यानवे रुपये में। इसका प्राइस ज़्यादा है, बट शुरुआत में कुछ बच्चों के लिए हमने निन्यानवे रुपये रखा है, इसलिए रखा है ताकि ये बहुत सारे लोग इसमें एडमिशन ले सकें और हमको एक अच्छे लेवल का कॉम्पिटिशन देखने को मिले, ताकि आप पंद्रह बीस हज़ार लोगों के बीच टेस्ट दिलाओगे ना तो आपको असली कॉम्पिटिशन मालूम चलेगा। तो टेस्ट सीरीज hostel warden का निन्यानवे रुपये में रखा गया है, ठीक है। बीस इसमें सब्जेक्ट वाइज टेस्ट है और पाँच फुल लेंथ टेस्ट है, जिसमें मैथ्स का जो टेस्ट है वो बाइलिंगुअल रखा गया है, बाकी सब हिंदी में टेस्ट सीरीज। निन्यानवे रुपये का एक अलग से कंप्यूटर का भी टेस्ट सीरीज है। टोटल हज़ार क्वेश्चंस मिलेंगे आपको देखने के, और अच्छे लेवल के भी मिलेंगे ना, सिर्फ ऐसी अल्लू खल्लू वाला नहीं, मीडियम, इजी और हाई लेवल सब का कॉम्बिनेशन इस टेस्ट सीरीज में आपको देखने को मिलेगा। तो आप परचेस करने के लिए दो तरीका है, या तो आप ऐप से डायरेक्ट परचेस कर सकते हैं, हमारा ऐप है Yogendra Sahu Classes नाम से, या फिर कोर्स परचेस करने से रिलेटेड कोई भी अगर समस्या आ रही हो तो बेझिझक इस नंबर पर कॉल कर सकते हो, eight double seven zero one two three six eight seven. इस नंबर पर आप कॉल कर सकते हैं, व्हाट्सअप कर सकते हैं, आपको कोर्स के बारे में जानकारी दे दी जाएगी, आपका कोर्स खरीदने में हेल्प करेंगे। अब बात करते हैं हम टारगेट या कट ऑफ की। तो देखो, कट ऑफ जो है वो डिपेंड करता है पोस्ट पर, कितने पोस्ट हैं, डिपेंड करता है कि पेपर का लेवल क्या है। अब पोस्ट कितने हैं, फॉर्म कितने भरे हैं, ये जानकारी तो हमको हो गई। पोस्ट तो तीन सौ है, फॉर्म छः लाख है, लेवल अभी मालूम नहीं है। लेवल कब मालूम चलेगा रे, जब एग्जाम होगा, एग्जाम डे के दिन एग्जाम का लेवल मालूम चलेगा। अब सोचो अगर पेपर एकदम इजी आता है, बहुत ईजी आता है, तो सिर्फ आप ही के लिए इजी थोड़ी ना, बच्चे खुश हो जाते हैं अरे पेपर इजी था, मस्त मजा आ गया दिला के। अरे सिर्फ आप ही के लिए इजी थोड़ी ना था, पेपर तो सभी के लिए इजी था। और टफ आ गया तो रोने लगता है अरे पेपर बहुत टफ था, नहीं बना रहे, तो सिर्फ तुम्ही से थोड़ी नहीं बना, सभी से नहीं बना। तो पेपर का कोई लेवल नहीं, एग्जाम का कोई लेवल नहीं, लेवल हमारा है। हम किस लेवल को झेल सकते हैं वो डिपेंड करेगा कि हमारा Selection होगा कि नहीं होगा। तो एग्जाम डे के दिन लेवल मालूम चलता है, फिर भी हम एज्यूम करके चलते हैं, ये एज्यूम करके चलते हैं कि जैसे व्यापम अभी तक पेपर एग्जाम कंडक्ट कराते आया है वैसे ही इसका मीडियम लेवल का रेंज रहेगा, और उस आधार पर हम देखेंगे कि कट ऑफ क्या जा सकता है, ठीक है। तो सब्जेक्ट वाइज <clears throat> देखते हैं, एक एक सब्जेक्ट वाइज पकड़ते हैं। और कुछ बच्चे बोल रहे हैं कि सर हमको मैथ्स से डर लग रहा है, मैथ्स पच्चीस Marks का है, मैथ्स से डर लग रहा है। कोई बोल रहा है इंग्लिश से डर लग रहा है, कोई बोल रहा है कंप्यूटर से डर लग रहा है, कोई बोल रहा है बाल मनोविज्ञान में समझ ही नहीं आ रहा है क्या पढ़े, कहाँ से क्वेश्चन पढ़े। तो देखो ये सारे डर लग रहे हैं, मैं समझता हूँ, लेकिन मुझे ये बता दो क्या आप मेहनत करोगे तो ये आसान नहीं हो जाएगा? आप क्या सोचते हो बिना मेहनत की चीज़ें आसान हो जाएगी, इसलिए आप तकलीफ, आपको तकलीफ होती है, इसलिए आप रोते हो।
इसलिए आपको ये समस्या लगती है। आप जिस दिन मेहनत को अपना जरिया बना लेंगे ना, मेहनत करेंगे, मेहनत करना चालू कर देंगे, तब ये चीज़ आप रोना नहीं रोएंगे कि मैथ्स पच्चीस Marks का है, नहीं बन रहा, नहीं बन रहा है। आप सोच के देखना, ये एग्जाम निकलने के बाद आप, आपकी स्थिति क्या रहेगी। आज आपके पास स्थिति अगर मैं मान के चलता हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग अनएम्प्लॉयड हैं, कुछ लोग प्राइवेट में भी काम करेंगे, अनएम्प्लॉयड हो, आपको आपके जेब में पैसे नहीं हैं, आप माता पिता से पैसे ले रहे हो, आप कितने सारे सुख सुविधाएं अभी नहीं खरीद पाते होगे। जब आपका Selection होगा पैंतीस से चालीस हज़ार रुपये सैलरी मिलेगी, इससे ज़्यादा ही मिलेगी, अभी डीवे सब बढ़ गया, पैंतीस से चालीस हज़ार कैश इन हैंड आपको मिलेगा, कैश इन हैंड मिलेगा। ये सोचो, और ये सालों साल मिलेगा, आपका पूरा जीवन संवर जाएगा। क्या आप उसके लिए इतनी सी मेहनत नहीं कर सकते? इतनी सी मेहनत आपसे नहीं हो रही कि मैं मैथ्स को पढ़ लूँ, मैं कंप्यूटर को पढ़ लूँ, डेली आपसे चार पाँच घंटा नहीं पढ़ाया जा रहा है, और आप सोच रहे हो कि ये सुविधा मिले, सर नहीं हो पा रहा है। अरे नहीं हो पाता, इसीलिए तो बाकी लोग फिर वो पाँच दस हज़ार के प्राइवेट जॉब में ही सीमित रह जाते हैं, जीवन भर बेरोजगार रहते हैं। क्यों रहते हैं या पाँच दस हज़ार तक क्यों सीमित रहते हैं? क्योंकि इनसे ये मेहनत नहीं हो पाता। आप इस सुविधा को भी तो देखो भैया, जो मेहनत कर रहे हो उसका फल क्या मिल रहा है, पूरा लाइफ सिक्योर हो जाएगा आपका। कोरोना काल में कितने लोगों का जॉब गया, हम तो खुद गवर्नमेंट जॉब में थे, हमारा जॉब नहीं गया, हमारा जॉब नहीं गया। क्यों नहीं गया? क्योंकि गवर्नमेंट जॉब था, घर बैठ के काम करो, ऑफिस ही मत, पूरा काम ठप पड़ा है, हमको बैठे बैठे सैलरी मिल रही थी, कई लोगों का जॉब छीन गया। तो वो जो सुविधा मिल रहा है ना, उस सुविधा के लिए तो आपको ये मेहनत करना पड़ेगा। तो ये बात अपने मन से हटा दीजिए कि नहीं सर टफ लग रहा है, इतना कंपटीशन है, वो सब बात आपको हटाना पड़ेगा। शिकायतें करते रह जाओगे, सॉल्यूशन कुछ मिलेगा नहीं, है ना। तो मेहनत तो आपको करना पड़ेगा दोस्त। अब देखो कंप्यूटर तीस Marks का पूछ रहे हैं, हम जायजा लेते हैं कि भैया किसमें कितना Marks एक TOPPER और एक सेलेक्टेड कैंडिडेट लेके आएगा। अब जिसका भैया कंप्यूटर अच्छा होगा वो एक ऑन एन एवरेज पच्चीस Marks लेकर आ सकता है कि नहीं आ सकता? पच्चीस Marks लेकर आ सकता है। जिस हिसाब से कंप्यूटर का लेवल रहता है, आराम से तीस में पच्चीस लाने लायक पेपर रहता है, तो आराम से कोई सेलेक्टेड कैंडिडेट्स, हम ये सेलेक्टेड कैंडिडेट्स के नज़रिए से देख रहे हैं, सेलेक्टेड कैंडिडेट्स के नज़रिए से देख रहे हैं, और ये पेपर का लेवल, पेपर का लेवल क्या मान के चल रहे हैं, मीडियम, ना एकदम ज़्यादा हार्ड ना एकदम ज़्यादा ईजी, मीडियम लेकर चल रहे हैं। तो कंप्यूटर का जो तीस Marks है उसमें आराम से पच्चीस लेकर आ सकता है बंदा। मैथ्स में जो पच्चीस क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जिसका मैथ्स ठीक है, जो इंजीनियरिंग बैकग्राउंड का है, जो इंजीनियरिंग बैकग्राउंड का नहीं भी है, लेकिन जिन्होंने मैथ्स प्रैक्टिस किया हुआ है, वो आराम से इस पर बीस स्कोर कर सकते हैं। और ये भी स्कोर करना डिफिकल्ट होगा क्योंकि सोचो सौ क्वेश्चन है और पेपर मात्र दो घंटे हैं, पच्चीस Marks का पूछ दिया वो तो रोना है ही। दूसरा रोना, दूसरा तकलीफ ये कि मात्र दो घंटे हैं। याद करिए पहले जब CGVYAPAM का एग्जाम होता था डेढ़ सौ Marks का, तीस क्वेश्चन मैथ्स के रहते थे, कितने? तीस क्वेश्चन, और हमको मिलते थे तीन घंटे, तीन घंटे। और सर बाकी क्वेश्चन भी तो रहते थे तीन घंटे, सौ की जगह डेढ़ सौ रहते थे, लेकिन बाकी क्वेश्चन में क्या समय लगता है?
मैथ्स के अलावा और किसी में समय लगता है क्या? रीजनिंग के कुछ एक आध क्वेश्चंस को छोड़ दो, फिर समय लगता है कि हिंदी, इंग्लिश, इंडियन जी के, छत्तीसगढ़ जी के करंट अफेयर सब बनाने में समय नहीं लगता, तो समय लगता है मैथ्स में। अब ये मात्र पाँच क्वेश्चन कम हुआ है, लेकिन समय तीन घंटे की जगह मात्र दो घंटे हैं, तो दो घंटा भी आपको कम पड़ सकता है। फिर भी मैं मान के चल रहा हूं कि पच्चीस में जिसका मैथ्स ठीक ठाक है वो बीस स्कोर कर सकता है। बाल मनोविज्ञान की बात करते हैं, चाइल्ड साइकोलॉजी की दस क्वेश्चन है। इसके टॉपिक आप एक बार पढ़ेंगे ना, टॉपिक एक बार पढ़ेंगे तो जरूरी नहीं हूबहू क्वेश्चन वैसे ही वैसे फंस जाए, लेकिन कई चीज समझने योग्य रहता है, आप उसको गैस कर सकते हो आंसर। तो जो पढ़ा है नहीं पढ़ा है कि एवरेज बच्चा इसमें दस में आराम से सात लेकर आ सकता है। और ये मैं बात कर रहा हूँ सेलेक्टेड कैंडिडेट्स की, जिसका किसी भी सब्जेक्ट में एकदम कम और एकदम ज़्यादा नहीं, अगर होगा भी तो एवरेज हो जाएगा, बैलेंस हो जाएगा। तो बाल मनोविज्ञान में वो दस में सात लग सकता है। और हमको भी मिनिमम या टारगेट लेकर चलना है, मिनिमम इतना स्कोर लेकर चलना है। और अगर आपको लगता है कि सर मेरा मैथ्स कमजोर है, मैं मैथ्स में उतना स्कोर नहीं कर पाऊंगा, तो आप बीस में पंद्रह स्कोर कर लो, लेकिन पाँच Marks फिर दूसरे जगह से कवर करना का प्रयास आपको करना पड़ेगा एनी how. ठीक है सर, ये तो कैलकुलेशन आप बता दे रहे हो तो मनगढ़ंत बता दे रहे हो, मनगढ़ंत नहीं है जी, स्ट्रेटेजी के साथ उतरना पड़ता है। ठीक, स्ट्रेटेजी के साथ उतरना पड़ता है और बिल्कुल हो जाता है। मैं प्रैक्टिकल एग्जांपल देता हूँ। CGVYAPAM 2018 के एग्जाम में, 2018 के एग्जाम में मेरा 2nd Rank स्कोर हुआ था। मैंने क्या छोड़ा था उस टाइम? कंप्यूटर और हिंदी दस दस Marks के दोनों पूछे गए थे, जीरो जीरो Marks लेकर आया था मैं, जीरो। लेकिन जो मेरा 106 Marks आया था वो 130 में मैंने स्कोर किया हुआ, 20 Marks को तो कंप्लीट छोड़ ही दिया, उस टाइम वीक लग रहा था, लेकिन ये छोड़ दिया, इसका ये मतलब नहीं कि भैया मैं इसको किया ही नहीं। ये मेहनत मैंने दूसरे फील्ड में कर दिया, दूसरे सब्जेक्ट में कर दिया, मैथ्स में कर दिए और किसी सब्जेक्ट में कर दिए, इंग्लिश में कर दिए। तो वैसे ही आपको अगर मैथ्स कमजोर कर रहा है तो पूरा छोड़ने का तो ऑप्शन है ही नहीं, पच्चीस का पच्चीस नहीं छोड़ सकते, थोड़ा बहुत छोड़ सकते हो, लेकिन उसको आपको दूसरे सब्जेक्ट में कवर करना पड़ेगा। बाल मनोविज्ञान में दस में आराम से कोई बंदा सात लेकर आ सकता है। रही बात हिंदी या इंग्लिश की, हिंदी का पाँच क्वेश्चन है, इंग्लिश का पाँच क्वेश्चन है। देखो इंग्लिश मीडियम का स्टूडेंट भी हिंदी में ठीक ठाक स्कोर कर लेता है, तो मैं इसमें मान के चलता हूँ कि आप पाँच में से चार स्कोर करेंगे। और इंग्लिश अगर आपका वीक है, मैं मान ले रहा हूँ एक से दो तो आप स्कोर कर सकते हो। जिनको सिलेक्शन लेना होता है ना वो इंग्लिश भी पढ़ के जाता है, क्योंकि मालूम है कि वही पोर्शन वीक है भैया, तो उसको हम लोग कवर करेंगे ही। इंडियन जीके, इंडिया जीके टोटल पंद्रह Marks का पूछ रहा है, छत्तीसगढ़ जीके पाँच Marks का पूछ रहा है। जितने लोग पीएससी दिलाते आ रहे हैं, व्यापम दिलाते आ रहे हैं, उन लोग छत्तीसगढ़ के इतिहास तो घोट के पी चुके रहते हैं, तो आराम से अगर पेपर का लेवल मीडियम रहा तो पाँच में ये तीन से चार Marks तो छत्तीसगढ़ जीके में लेकर आ ही सकते हैं। और आपको भी लाना पड़ेगा, इतिहास को पूरा पढ़ना पड़ेगा। इंडियन जीके इसका रेंज काफ़ी बड़ा होता है, तो हम मान के चलते हैं कि इसमें दस Marks आप लेके आ सकते हैं। पचपन पैंसठ, पचपन हुआ, पैंसठ हुआ, सत्तर, नब्बे और पाँच, और पाँच Marks का करंट अफेयर ये छूट रहा है। करंट अफेयर्स भी आप अगर पढ़ेंगे एग्जाम टाइम में तो आराम से चार Marks लेकर आ सकते हैं। ये एक सेलेक्टेड कैंडिडेट्स का स्कोर है और टॉप ट्वेंटी, टॉप थर्टी के रेंज में इसमें आने के चांसेस है, ये Marks रहेंगे। अब इसको आप एक बार कैलकुलेट करके देखेंगे, पच्चीस, बीस, पैंतालीस, पैंतालीस और सात, बावन, बावन, छः, अंठावन, अंठावन, दस, अड़सठ और अड़सठ और आठ आप जोड़ेंगे सेवेंटी सिक्स। ये आपको Selection के लिए मिनिमम जनरल कैंडिडेट से सेवेंटी फाइव प्लस लेकर ही आना पड़ेगा, एज्यूम ये करते हुए कि पेपर का लेवल मीडियम रहेगा, थोड़े टफ क्वेश्चन भी, थोड़े इजी भी और मीडियम भी, सब मिक्सचर रहेंगे। तो मिनिमम 75 प्लस सेफ स्कोर आपको लेकर चलना पड़ेगा जनरल कैंडिडेट्स के लिए, इससे नीचे बात नहीं बन सकती। और इसी को जज करने के लिए आप फुल लेंथ टेस्ट जरूर दिलाना। जो टेस्ट नाइन्टी नाइन रुपीज़ का टेस्ट बता रहा हूँ ना, उसमें फुल लेंथ टेस्ट भी है, फुल लेंथ टेस्ट भी है। उसमें अगर आपका Marks तैयारी करने के बाद, पूरी तैयारी करने के बाद अगर पचहत्तर से नीचे है तो चिंता का विषय रहेगा आपके लिए, है ना। उसको एनी how पचहत्तर से ऊपर ले जाना पड़ेगा ही आपको, क्योंकि फॉर्म भरने वाले की संख्या काफ़ी ज़्यादा है। ठीक है, अब देखो टॉपर्स टॉप टेन लिस्ट कितना जाएगा। अब एक समय बाद जब पहले मैं एग्जाम दिलाया करता था, शुरुआत में जब जॉब करने के लिए अपन एग्जाम दिलाते थे, आजकल चेक करने के लिए दिलाते हैं, तब सेवेंटी परसेंट में टॉप हो जाता था, सेवेंटी परसेंट में टॉप हो जाता था। आज अभी लास्ट कोई से एग्जाम भी देख लो, लेबर इंस्पेक्टर देख लो, महिला पर्यवेक्षक देख लो, और हाल फिलहाल में जो भी एग्जाम हुए हैं, अब जो टॉपर्स का परसेंटेज Marks रहता है वो कितना जाता है, अस्सी परसेंट। कितना? अस्सी परसेंट Marks जाता है। यही यही इतिहास है, एटी परसेंट। तो hostel warden में भी, hostel warden में भी अस्सी परसेंट Marks तक का स्कोर आपको टॉपर्स का दिखेगा। ठीक है, तो अगर आपको टॉप टेन में अपना जगह बनाना है, टॉप टेन में जगह बनाना है, टॉप टेन में जगह बनाना है, तो आपको सेवेंटी एट से लेके एटी टू तक का स्कोर लेकर आना पड़ेगा, तब जाके आपका टॉप टेन में नाम बन पाएगा। इतनी सी बात समझ आई? तो अब जिनको भी कठिन लग रहा है वो उस सुविधा को याद करना कि ये परीक्षा की घड़ी है, ये अग्नि परीक्षा है, इसको दिलाने के बाद मुझे क्या सुख सुविधाएं मिलेंगी, ये सारी चीज़ों को आप मद्देनज़र रखिएगा। ठीक, पहले मैं अपनी दो हज़ार अठारह से पहले की स्थिति बताता हूँ, जब गवर्नमेंट जॉब मेरा लगा नहीं था, कोई सामान लेना होता था सिर्फ देखते थे, अरे प्राइस टैग देखते थे, तीन सौ, चार सौ, पाँच सौ रुपये। दुकानदार से किसी कपड़े को लेने के लिए, जीन्स को लेने के लिए मोल भाव करते थे, भाई सौ और कम कर दे, दो सौ और कम कर दे, तीन सौ और कम कर दे। दुकानदार बोल जाता, बोल देता था भाई ये मेरे से और पैसा ले और इस दुकान में मत आना। ये स्थिति रहती। जैसी जॉब लगा, अब सिर्फ ये रहता था कि कोई सामान पसंद आना चाहिए, उसका प्राइस टैग बाद में देखेंगे, सामान पसंद आया तुरंत उठा लो और पचास रुपये सौ रुपये एक्स्ट्रा देके जाओ। ठीक, तो वो सारी सुख सुविधाएं के लिए आपको कड़ी मेहनत तो करनी ही पड़ेगी। ठीक है, तो तैयार रहिए। और अभी कई सारे बच्चे सुसुप्त अवस्था में चल दिए होंगे, क्योंकि जोश कब आता है? दो समय जोश पीक पे रहता है, दो टाइम पर। पहला जब नोटिफिकेशन आता है और दूसरा जब एग्जाम डेट सामने रहता है, एग्जाम डेट डिक्लेयर हो जाता है। Selection उन्हीं का होता है जो इन दोनों के बीच में भी अपने जोश को बरकरार रख सके। तो आपको भी जोश को बरकरार रखना है अपने, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। किसी प्रकार की कोई समस्या होगी, कोई बातचीत करना होगा तो आप कमेंट बॉक्स पर लिखकर ज़रूर बता दीजिएगा, ठीक है। और कोर्स से रिगार्डिंग अगर कोई समस्या हो तो नंबर तो मैंने बता दिया, नीचे डिस्प्ले हो रहा है, एक बार फिर से बता देता हूँ, eight double seven zero one two three six eight seven. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।